हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए video में। आज की इस video में डिस्कस करने वाला हूं 27 July 2024 के जितने भी current affairs बनते हैं उनको आज डिस्कस करेंगे इस video में। तो video की शुरुआत करने से पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली current affairs की जानकारी आप तक पहुँच सके। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। Which day is celebrated as the eighteenth foundation day of the Ministry of Earth Science? Ministry है हमारी अर्थ साइंसेस की, उसका हाल ही में 18वां फाउंडेशन डे मनाया गया, यानी कि जिस दिन इसकी नींव रखी गई थी वो उसका 18वां एडिशन इस बार मनाया गया है। ये किस दिन मनाया गया 18वां foundation day Ministry of Earth Sciences का? ये मनाया गया 27 July को। 27 July को इसे मनाया गया है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। फाउंडेशन डे जो इस मिनिस्ट्री का है, जिस दिन इसकी नींव रखी गई थी वो है 27 July 2006। Next question is which day is celebrated as the CRPF's raising day? किस दिन को सीआरपीएफ का रेजिंग डे के रूप में मनाया गया? 27 July. इसका भी आंसर है 27 July, बी ऑप्शन। आज के दिन ही रेजिंग डे था सीआरपीएफ का। सीआरपीएफ की जो नींव रखी गई थी ये रखी गई थी 27 July 1939 में। इसकी जो ज़रूरत थी उस टाइम पे प्री इंडिपेंडेंस इरा में, यानी कि 1947 से पहले इसकी नींव रखी गई थी एज क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस। इसकी जो स्थापना की गई थी क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस के रूप में की गई थी। और पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद यानी कि आज़ादी मिलने के बाद 1949 में सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो है इसका नाम रखा गया। तो इसकी जो रेजिंग डे है वो है 27 July 1939। Next question is on which day nation pays homage to Doctor APJ Abdul Kalam on his ninth death anniversary? तो इस दिन नेशन ने पे किया होमेज डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को उनकी नौवीं डेथ एनिवर्सरी पे। तो इनकी डेथ एनिवर्सरी जो है वो मनाई जाती है 27 July को। तो 27 July 27 July 2015 को इनका देहांत हुआ था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का। तो आज के दिन इनका जो है यहाँ पे डेथ एनिवर्सरी नौवीं जो है वो मनाई गई है। इसके बारे में अगर कुछ चीज़ें देखें तो यहाँ पे अगर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की बात करें तो ये 11वें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, ये 11वें राष्ट्रपति बने थे भारत के। ये एक एरोस्पेस साइंटिस्ट थे, इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। इनको पीपल्स प्रेसिडेंट भी कहा जाता है और भारत रत्न से भी इनको अवार्ड किया गया है। तो ये थी इनके बारे में जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which region of India spotted magnetofossils? तो कौन सा रीजन है भारत का जहाँ पे स्पॉट किए गए हैं मैग्नेटोफॉसल्स? तो ये रीजन है लद्दाख का। सी ऑप्शन लद्दाख जो है इसका करेक्ट आंसर है। Next is what is the Oropouche recently seen in the news? Oropouche जो है एक वायरस है, इसकी जो अभी लक्षण मिले हैं ब्राज़ील में मिले हैं और इसकी वजह से दो महिलाओं की मृत्यु हो चुकी है। तो ये एक तरह का वायरस है जो फैलता है मे बी मॉस्किटो से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, next is ISRO's Ramses project is related to the study of. ISRO का जो रामसेस प्रोजेक्ट है जिसके लिए ये कोलैबोरेट करने वाले हैं यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ, तो इनका जो रामसेस ये प्रोजेक्ट है ये किस चीज़ की स्टडी के रिलेटेड है, इस प्रोजेक्ट में किस चीज़ की स्टडी की जाने वाली है, तो इस चीज़ की स्टडी होगी इस प्रोजेक्ट में एस्ट्रॉयड एपोफिस की। एस्ट्रॉयड एपोफिस जो है इसका करेक्ट आंसर है, इसकी स्टडी होगी इस प्रोजेक्ट के तहत। और इसके बारे में अगर बात करें तो ये जो एस्ट्रॉयड है ये 2029 में पृथ्वी के बहुत पास से गुजरने वाला है, तो उसके लिए उसके रिगार्डिंग इसकी स्टडी की जा रही है। और इस प्रोजेक्ट का नाम है रामसेस प्रोजेक्ट और इसके लिए इसरो कोलैबोरेट कर रही है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ। Next question is which player became the seventh batter to complete twelve thousand test runs. तो कौन सा प्लेयर जो है सातवां बल्लेबाज बना है कंप्लीट करने वाला 12,000 टेस्ट रन को, तो ये बना है जो रूट। जो रूट जो है क्रिकेट प्लेयर है इंग्लैंड का, तो बी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। Next question is who has been appointed as new DGP of Andaman and Nicobar Island. तो अंडमान और निकोबार आइलैंड का जो नया डीजीपी है ये किसे नियुक्त किया गया है, ये किया गया है एच एस धालीवाल को। बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तो गाइस आज के करंट अफेयर्स, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को आज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। Thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।